कुछ और अलगों के उच्छ और जुम्मन को केंदर में रखकर प्रिम्चन की प्रासंगीता पर बार्चित करेंगे हमारे साथ बार्चित के लिए प्रेम तीवारी वरिस्ट डालोचक है कथा साहित्य में उनकी विशेईस दिल्चस्पी है खासकर ग्रामीन कहानियों में प्रेम तीवारी दिल्ली विश्वध्याले के द्याव सिंग कॉलेज में एसोसीट प्रोफिसर है और जनवादी दिल्ली के सचियों है तो प्रेम जी मैं आपका भी बहुत-बहुत स्वाज़त करता हूं जी शुक्रिया जी तो प्रेम जी हम आपने हमारी किताब कुछ और अल आपको लगता है कि आज जिस तरह से संस्कृति और राष्ट राष्ट्रवाद इन सब को एक खास तरह से परिभासित किया जा रहा है ऐसे में क्या क्रिंचन की प्रासंगीत्ता और बढ़ी है जी बिल्कुल आपका सवाल वाजिब है आप आज के संधर्व में देखिए मेर मानना है कि जब तक राष्ट्रवाद को धर्म और संस्कृति के उस तथा कथित देशभक्ति के रूप में प्रगट किया जाता रहेगा जिसमें एक दूसरे के प्रती नफरत और घ्रना के जहर के सिवा और कुछ नहीं होता तब तक प्रेम चंद की प्रासंगित्ता बनी र प्रारिवाशित किया जा रहा है वो राष्ट्रवाद नहीं है बलकि राष्ट्रवाद का विलोम एक तरह से है जिस समय में जिस दौर में राष्ट्रवाद की जरूरत थी उस समय भारतिंद्ध हरिश्चन ने एक निबंद लिखा उसमें कहा कि हिंदू, मुसल्मान, देखो, तो भारतिंद्ध के समय में जो राष्ट्रवाद था, उसके सामने चुनावती थी सामराजवाद, तो सामराजवादी शक्ति से लड़ने के लिए, अंग्रेजी हुकूमत से लड़ने के लिए, एक राष्ट्रवाद की जरूरत थी, सब को एक जुट करने की जरू मुझाया की। कौूं सी वो सकती है जिसे लड़ने के लिए इस तरह के राष्ट्र्वात की जरुरत आन पड़ी कौूं है जिस से हमें लड़ना है और राष्ट्रवात का हम नाम ले रहे हैं राष्ट्रवाथ में भी हम सब को एक साहथ जोड़ने का नहीं बलकि आज जिस राष्ट्रवात को नए धंग से परिवाशित किया जा रहा है उसमें तो सिर्फ एक ही धर्म को हिंदू को और हिंदू राष्ट्रवात की बात की जा रही है तो जब ऐसी परिस्थितियां जब जब आएंगी तब तब प्रेम चन्द हमारे लिए प्रासंगी को उठेंगे देखिए प्रेम चन्द ने लिखा है और आपने भूमिका में भी इस पुस्तक की इस बात का जिक्र किया है कि प्रेम्चन ने लिखा था कि सामपर्दाइक्ता सदैव संस्कृति की दुहाई दिया करती है उसे अपने असली रूप में मुखनलों में शायद लज्जा आती है तो हम जान सकते हैं कि किस तरह आज के माहौल में फिर से संस्कृति का खोल ओड़कर एक नए तरह से सामपर्दाइक जहर पूरे समाज में घोला जा रहा है और इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ सत्ता पे काविज होना है देखिए जब प्रेमचन लिख रहे थे उस समय संविधान अस्तित्व में नहीं आया था लेकिन जब संविधान लिखा गया तो उसमें सेकुलरिजम सोसिलिजम को महत दिया गया प्रेमचन समझते थे कि इस देश के लिए सेकुलरिजम कितनी जरूरी चीज है और इस बात को भी वो जानते थे कि जो कमुनलिजम है जो सामपरदाइक्ता है वो किस तरह एक खत्रे की तरह है तो उन्होंने तो अपने साहित में एक एजेंडे के रूप में के जेंडा बना के ये काम किया और सामप्रदाइक्ता के खिलाफ उन्होंने लेखन किया तो ये बाते हैं बलकि एक बात मुझे याद आ रही है कि महान गाग्यानिक आइंस्टीन ने भी कहा था कि नेशनलिज्म इस ए इन्फेंटाइल डिसीज राष्ट्रवाद एक बच्काना मर्ज है और यहां मानव जाति का चेचक है इट इस दे मिजल्स अफ मैनकाइंड तो जो भी अपने समय के बड़े चिंतक रहे हैं समाशास्त्री रहे हैं साहित चिंतक रहे हैं उन सब ने ये बात कही है कि राष्ट्रवाद की भूमिका एक समय में थी लेकिन आज उसकी कोई जरुवत नहीं है तो उसकी चाहे कितनी भी परिवाशाएं गढ़ ली जाएं आज उसकी जरुरत अब नहीं रह गई है और उसे हम देख रहे हैं कि वो किस लिए उसकी नहीं नहीं परिवाशाएं गढ़ी जा रही है उसके पीछे मकसद क्या है जी वोई यही सारी बाते हम लोगों के जहन में भी थी और इसी में हमें प्रेरित किया कि हम प्रेमचन की उन कहानियों को सामने लाएं जिनमें प्रेमचन ने यह सवाल उखाया है और यह पर रखने की कोशिश की है कि किस सरह से साम्प्रदायिकता समाज को में को खोखला बला देती है, किस सरह से वो अपना स्वार्थ सिद्ध करती है तो यह जो हमारी किताब है इसमें हमने प्रेमचंद की वैसी कहानिया संकलित की है तो आपने इसकी भूमिका लिखी गई है तो आपने इसकी भूमिका देखी होगी तो इसमें कहानी उनकी ऐसी संप्रदाइक्ता विरोधी कहानियों का जो चयान है उसका वर्गीकरन किया गया इसमें किस तरह की कहानिया पेंचंद की मिलती हैं जिसमें वो इस तरह के सवाल को उठाते हैं इस तरह के सवालों से जूचते हैं और उसे अपने तरीके से मतलब प्रसुत करते हैं समाज को एक उदिशा देने के लिए भी तो आपको इस तरह का वर्गी करम कैसा आपको लगा किताब आपने यह निकाली है यह शुक्रिया और यह कहानिया पहले भी हमने पढ़ी थी लोगों ने पढ़ी थी खास बात इस किताब की यह है कि इसकी जो भूमिका है वह बहुत महत्वपूर्ण है इन इस भूमिका के कारण इन कहानियों को पढ़ने का द्रिष्टिकोर बदल गया है जो पाठक पहले इन कहानियों को पढ़ चुके हैं वो इस भूमिका को पढ़ने के बाद उन कहानियों को फिर से अगर पढ़ेंगे तो उनके द्रिष्टिकोर में कहानियों को देखने के उ उसमें फर्क आएगा, वो और बहतर ढंग से इन कहानियों को समझ सकेंगे, पहली बात तो मैं यह कहना चाहरा हूँ, दूसरी बात कि कई बार चीजें फोल्ड में होती है, आपने भूमिका लिखकर इसको अनफोल्ड कर दिया है, यह मुझे एक खास बात लगी, कि कहानियों क यह भूमिका खोल देती है, जो वर्गी करण आपने किया है, इस तरह के वर्गी करण की बात मेरे दिमाग में पहले नहीं आई थी, कहानियों को पढ़ती हूए, चाहिए गाह हो, चाहिए शमा कहानी हो, या पंच्पन मेश्वर कहानी हो, यह तीनों तीन काटेगरी आपने बना के तीन वर्गी करण आपने तीन किये हैं, और यह तीन कहानिया अलग-अलग वर्गों में आपने रखी हैं, और पता है कि इन कहानियों को अलग-अलग वर्गों में रखने के पीछे क्या मकसद है, इस ढंग से मैंने इन कहानियों को वर्गी करित करके नहीं पढ़ा इसलिए मेरे लिए बड़ा ही इसकी इस किताब की और इस किताब की खास तोर पर जो भूमिगा आपने लिखिए उसके लिए उसका महत मेरे लिए बढ़ जाता है देखिए ये बात जो प्रेंचंद की कहानिया हैं कि आपने पहला जो एक बनाया की एक वर्ग बनाया कि इसलाम के चरित्र पर रोश्णी डालने वाली कहानिया और इसलाम के नाम पर फैलाई गई जो भ्रांटियां हैं उनको दूर करने वाली कहानिया और या बताने वाली कि इसलामी समाज और जीवन की बुनियाद भी उदात्तमानवी मुल्यों पर टिकी हैं यह यह जो बात आपने लिखी है यह सिर्फ कहानी के लिए ही नहीं बलकि हम अपने समाज को भी देख सकते हैं इस वर्गी करन के हिजाब से प्रेमचन आज भी मुझे लगता है कि हिंदी और उर्दू दोनों के सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाले लेकग हैं और जो व्यक्ति सहित के बारे में नहीं भी जानता है वो प्रेमचन को जानता है मतलब सहित के एक तरह से लेखक का परयाय है प्रेमचन जैसे आप किसी स वो कौन सी बुनियादी चीजें हैं जो अभी भी उनको बिलकुल केंद्र में रखती है प्रासनित मनाया रखती है कि इस सवाल पर तो मैंने विचार किया तो मैंने यह मैसूस किया कि अलग अलग कारणों से लोग प्रेमचन को पढ़ते हैं और पसंद करते हैं मैं अपनी ंगर विक्तियत अपनी राय रखयो कि मैं प्रेमचन को क्यों पर पढ़ता हूं मेरी पसंद्ए क्यों है प्रेमचन तो पहली बात तो यही है कि उनकी परासंगिता भारतिय समाज में आज भी बहृत सी ऐसी चीजें है बहुत साइसी भातें थे समस्याय हैं जीवन की प्रि से उन्होंने उन बातों को सामने लाया है वो मुझे बढ़ा दिल्चस्प लगती है एक तो ये उनकी प्रासंगिक्ता के कारण में प्रेम्चंद की तरफ जाता है दूसरी बात जो खासत तौर पे मुझा करशित करती है वो है कि भाशा का जो प्रयोग किया प्रेम्चंद ने वो बिलकुल आम बोलचाल सामान सहथ भाशा उनकी कहानियों में दिखाई देती कहीं कोई ऐसा शब्द या कोई ऐसा वाक्य नहीं मिलेगा कि उसको पढ़के समझने के लिए हमें थोड़ी मशक्कत करने पड़े और हमारे जीवन में हमारे समाज में हमारे आसपास घरों मे बाहर जो मुहावरे बोले जाते हैं जो मुहावरों का प्रयोक किया जाता है उसका खूब प्रयोक किया मैं देख रहा हूं कि आज के कथाकारों के हां मुहावरे नहीं आते हैं प्रेम चन लिखते थे तो मुहावरों में बाते कहते थे शब्दों की बचत होती थी इससे कम वाक्यों में ही बहुत सी बादे कह जाते थे और वो मुहावरों के कारण बाते लंबे समय तक याद रह जाती थी लेकिन ये इसको क्या कहें कि एक तरह प्रेंचन सबसे ज्यादा पढ़े जाने वाले लिकक हैं इतने प्रासंगिक हैं लेकिन एक बड़ा तपका अकसर उन पर सवाल उठाते रहता है और बीच बीच में इधर आप देखिए कि उनको खारिज करने के भी कोशिश खूब चलती रहती है और तरह-तरह के तर्क दिए जाते हैं तो आप इसको किस तरह से देखते हैं कि क्या बिरोध जो होता है इसके पीछे क्या मन्शार है रहती है और प्रेमचंद की सबसे बड़ी ताकत यही है कि प्रेमचंद को खारिज करने की कोशिशें लगातार हो रही है यह ताकत है प्रेम चंद, ताकत इस रूप में है कि प्रेम चंद के पूरे लेखन को उठा के देख लें आप, उसमें सामराज्यवाद, पूझीवाद, सामंतवाद को लेकर जितना लेखन प्रेम चंद ने किया है, उतना मुझे समस्ता हूँ कि उस दौर में उसके बाद भी और क्या आज सामंतवाद और पुझीवाद और स्मराजवाद की समस्या क्या हल की जा चुकी हैं, नहीं की जा चुकी, तो जो लोग जंडा उठाएु हैं सामंतवाद का, उनके तो रास्ते में रोड़ा बने हुए है प्रेम्चन्द अब वो उसे खारिज करने की कोशिश करते है और प्रेम्चन्द को खारिज होने वाले लेकर नहीं है जब जब उन्हें खारिज करने कोशिशnehmer की तब तक उनका महत्र और बढ़ता जाएगा क्योंकि जब तक हमारे समाज में यह जो जो पैसे का राज है आपने अपनी भूनका में भी इस बात को हाइलाइट किया है कि जो पैसे का राज है जो पुझीवाद है उस पुझीवाद में जो शोशन किया है जो असमानता पैदा क कि है सामन्तवाद में जिस तरह अंद विश्वास, पायदा किया है। धर्म का जिस तरह से चरित्र हमारे समाल में‥ यह सारी बाते जो है प्रेम चन के साही度 में हैं और यह सारे लोग उनके पीछे हैं कि वह उनको खारीज करने कुशिश कर रहे हैं तो मैं तो यह बार-बार कहता हूं कि प्रेम-चन की प्रासंगिक्ता चाहे कितनी भी उन्हें खारीज करने की कोशिश की जाए वो खत्म होने वाली नहीं है लेकिन कई बार मतलब जो गंभीर लेखक हैं जो आज लिख रहे हैं जिनकी पाचान है वो भी इसको लेकर कि प्रेमचन पर सवाल उठाते रहते हैं कि कब तक हम प्रेमचन को ढोईगे क्या जरूत है उनको ढोने की इस तरह की बातें वो कर है तो जो लेखक लिख रहे हैं उन्हें लगता है कि प्रेमचन को पढ़ने वाला जो इतना बड़ा समाज है वो बाकी लेकों की तरफ ध्यान नहीं देता है तो उनके भीतर एक यह भाव जगता है कि अगर प्रेमचन को हम हटा दें तो हमें पढ़ने के लिए और हमारी सिद्ध होंगी जिस तरह से प्रेमचन की है लेकिन यह तो तब होगा ना जब प्रेमचन जैसे लिखा जाए उनके तो एजेंडे पर चीज़े एदम साफ रहती थी कोई उपणास अदेखिए कर्म्भून दिल्ली शुद्याल dazzAN में पढ़ाया जाता है कRC कर्म्भून करम्भून में देख लीए सिधर्म के बारे में किससे लिखते हैं वो जो लेखक ने उनको खारी चोटी अंतरविरोध होते हैं लेखकों में, तो चोटे उन्तरविरोध प्रेमचंद में भी थे, उन बातों को परता डालना, जिनके कां़ प्रेमचंद को पढ़ा जाना चाहिए, मि नहीं समस्ता हूँ कि यह उती है, यह आउसा हो। एक सवाल जो मैंने उठाया है वो ये है कि प्रेम्चन हिंदो मुस्लिम सहजीवन जो रहा है हमारे सभाज में गाओं में खास दोर से तो उसको वो अपनी कहानियों में उठाते हैं उनका जो आपसी संबंध है उनका रोज का उठना बैठना सुख दुख में दुसरे के साथ ह होना चोटे मुटे जगड़े होना फिर मिलना फिर वो एक साथ उनका जीवन है तो इसकी वज़ा कुछ लोग यह बताते हैं कि उनका परिचय था समाद में भूले मिले थे धीरे-धीरे क्या हिंदी सहाइत में इस तरह की शिकायते भी हुई है इस तरह की शिकायत में करते ह हैं हिंदू-Muslim सहाजीवन उस तरह से अब नहीं आता है तो धीरे-धीरे प्रेम्चंद के बाद उतना ज्यादा उस सर पर हिंदू-Muslim सहाजीवन नहीं दिखाई पड़ता है तो क्या आपको ऐसा लगता है क्या ऐसी शिकायत वाजीब है क्या और अगर है तो इसकी क्या इसका जवाब मैं कितना दे पाऊंगा लेकिन संजय जी मुझे यह लगता है कि प्रेम चंद का जो समय था वो आज के समय से थोड़ा अलग था आज समय जो है ज्यादा जटिल हो गया है और प्रेम चंद और उसके बाद जो सामपर्दाईट्ता की राजनीत है उस राजनीत ने भी बहुर जहर भोला है जिसके कारण खे में बट गये हैं अब बिल्कुल अलग अलग हो गए हैं महले बन गए हैं उन महलों में अलग अलग तरag तो यह समाज में चीजें हुई है जो घटाइं हुई है आप देख लीजिए जो पिछले दिनों जो दंगे हुए क्या उसका असर साहित्य पे नहीं पड़ेगा कि सामाज पर पड़ा है साहित्य पर पड़ा है तो जाहिर है कि प्रेम चंद के बहुत गरीब है उससे प्रेम करता है और उसका दोस्त जो मुस्लिम दोस्त है वो कहता है कि यह मत करो नहीं तो भुचाल आ जाएगा वो वो जमान में भी थी लेकिन रिष्टे थे वो रिष्टे धीरी धीरे जो तार थे जो जुड़ाव था जो ताना भाना था उसको सांब्रदायक्ता ने काफी तोड़ दिया है एक तो यह कारण है दूसरा कारण यह है कि यह जो नया जो दावर है इसमें इस्त्री दलित आदिवासी विमर्श जो साहित में आया उसने एक नए तरह का एक जो साहित लिखा जा रहा है उसमें ये बातें पीछे चली गई सामरदाइकता की या हिंदू-मुस्लिम जो समाज के भीतर हिंदू-मुस्लिम के जो रिष्टे थे इन रिष्टों की कह कहानियों पर ध्यान कम गया बनिस्पत इसके की ज्यादातर कहानिया इस्त्री शोशन और पीडन यह और दलित और आदिवासियों को केंड़ में रखके लिखी तो मैं दिलिविश्विदाले महूं बहुत से विद्यार्थी शोद के संदर्म में भी मिलते हैं तो पता चलता है कि जादा तर शोद भी दलित इस्त्री और आदिवासी जो पन्यास और कहानिया लिखी गई है उन्हीं पर हो रहे हैं सांपरदैक्ता या हिंदू-मुस्दिम जो रिष्टे हैं कहानियों में उस पर बहुत काम नहीं हुआ है नहीं हो रहा है विद्यार्ति उधर नहीं ज जिस तरह उन रिष्टों को हिंदू-मुस्दिम के रिष्टों को ककानियों में दिखाया वह बाद की कहानियों में आदж कि कहाने में ऐसा है नहीं यह पूरी तरह सच नहीं है और मैं आपको अगर आप इजाजब दो मेरे पास एक छोटी सी list है जिसमें मैंने यह यह मैंने जो पढ़ा है मैंने कि इधर भी जो कहानिया लिखी गई है और कमाल की कहानिया लिखी गई है और उन कहानियों में हिंदू मुष्दिम का जो सह जीवन है जिसको आपने अपने भूनका में भी रिखांकित किया है कि प्रेमचंद की जादा तर ऐसी कहानिया थी जैसे पंच परमिश्वर है तो उसमें अलगू और जुम्मन इन दोनों के रिष्टे और इन दोनों के रिष्टों में जो थोड़ी कड़वाट भी है उसका कारण हिंदू मुस्लिम होना नहीं है इस तरह की कहानिया जिसमें रि हैं जगड़े भी होते हैं उनमें मनमुटाव भी होता है लेकिन वो कारण हिंदू और मुस्लिम होना नहीं है बहुत महतुरून बात आप कह रहे हैं और यह वाकाई बहुत सुखद है कि प्रेमचंद के विरासत को जो युवा लिखक हैं जो आज के जो सब्गालीन लिखक हैं वे उसे आगे बढ़ा रहे हैं उसे मद्बूत बना रहे हैं तो यह एक अच्छी बात है यह वासुखद है तो आज आपने कई बाते बताई और प्रेमचंद को लेकर कई नए आया और इस बहाने हमने कई नहीं चीज़े पर बातचित की तो आज आपने हमारे लिए समय निकाला और आपसे बात की इसके लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद और हमें उमीद है कि फिर हम किसी और विसे को लेकर आपसे आगे भी बात करते रहेंगे जी बहुत-बहुत धन्यवाद और उन सब को बहुत-बहुत धन्यवाद जो आज हमारे साथ इस चर्चा मे शामिल हैं, हमारे साथ जुड़े और हमारे बाचित को उनों ने देखा और एक बार फिर हम उन्हें यह याद दिलाना चाहेंगे कि यह हमारे किताब है जिसकी कीमत धाई सो रुपए हैं, कुछ और अलगू, कुछ और जिम्मन, इसे ओनलाइन liftwood.com पर जागर मगवाया जा सकता है, तो अब दीजिये इजाजत, नवसकार